ये कि अंबेडकर जयंती मनाने का मुख्य उद्देश्य क्या है?
अंबेडकर जयंती मनाने का हमारा मुख्य उद्देश्य यही है कि जो अंबेडकर जी थे वो पिछड़े जाति के वर्ग के लिए उन्होंने बहुत कुछ कार्य किया था, जिससे वह आज हमारे समाज में उठ बैठ सकते हैं। और तो हम इनकी इसलिए पूजा करते हैं ताकि जो पिछड़े वर्ग के लोग हैं उनका सम्मान है आज समाज में। तो हम इनका बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं कि हमारे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जो कि मध्य प्रदेश के महू गाँव के रहने वाले थे, उन्होंने आज ऐसा काम किया कि पिछड़े वर्ग के लोग हमारे समाज में उठ बैठ सकते हैं।
अंबेडकर जी के जन्म कहाँ हुआ था?
मध्य प्रदेश के मध्य प्रदेश में महू नामक स्थान पर।
पिछड़े समाज के लोगों के लिए दबे कुचले जो लोग हैं, जिनके पास शिक्षा अभी मौजूद नहीं है, उनके बारे में आप क्या कहना चाहते हैं?
हम यही कहना चाहेंगे कि जो अंबेडकर जी थे वो हमारे पिछड़े समाज के लिए बहुत ही अच्छे काम किए हैं। उनसे हमें शिक्षा लेनी चाहिए कि वो क्लास में बाहर से ही पढ़ लिया करते थे। तो हमें शिक्षा उनसे लेना चाहिए कि पढ़ाई के लिए कोई भी काम करना पड़ेगा तो हम करेंगे, लेकिन पढ़ेंगे।
धनगाई के शिव मंदिर के प्रांगण में आज अंबेडकर जयंती का आयोजन किया गया है और यहाँ पे कुछ बच्चे हैं, चलिए हम उनसे कुछ बातें कर रहे हैं।
क्या बोले?
अंबेडकर जी को जानती हैं?
हाँ जानते हैं। हम लोग का आज बहुत खुशी हो रहा है कि हम अपने मंदिर में मना रहे हैं अंबेडकर जयंती, जिसके कारण मेरे राजू सर पूरे बच्चों को बुलाकर खुशी का आनंद उठा रहे हैं। इसके लिए हम लोग बहुत खुश हैं।
अंबेडकर जी का जन्म कब हुआ था?
चौदह अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे।
आप अंबेडकर जी के बारे में कुछ जानती हैं?
हाँ उन्होंने हमारा संविधान लिखा है।
देखो, अंबेडकर जी के बारे में कुछ जानती हो?
हाँ हम जानते हैं। उन्होंने हमारा संविधान लिखा था। और उनका जन्म चौदह अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे में मध्य महाराष्ट्र के महू नामक स्थान पर हुआ था।
अंबेडकर जी ने हमारे देश के लिए क्या किया है?
अंबेडकर जी ने हमारे देश के लिए बहुत कुछ किया। उन्होंने जाति प्रथा को हटाई।
क्या हो रहा है?
आज यहाँ पर पिकनिक हो रहा है। बहुत खुशी हो रहा है कि यहाँ पर राजू सर टीचर मिथि किए हैं।
आज यहाँ पे क्या हो रहा है?
पिकनिक बन रहा है।
बोलो बोलो बोलो।
बोलो। नहीं।
तू बताओ।
पिकनिक बन रहा है।
पिकनिक ना अंबेडकर जयंती मनाया जा
अब डॉक्टर जयंती बना रहे हैं हम लोग।
अंबेडकर जयंती मनाने का मुख्य उद्देश्य क्या है?
अंबेडकर जयंती मनाने का मुख्य उद्देश्य है इस देश की प्रथा को अंबेडकर जी के जीवन से जोड़कर इन बच्चों को के दिल में खुशहाली लाना, पढ़ने के लिए आगे बढ़ाना। अंबेडकर जी जिस मुसीबत से, जिस संघर्ष से पढ़े थे, अगर हमारे बच्चे उस संघर्ष से रूप में पढ़ने लगे तो आगे आगे चलकर ये भी हमारे लिए संविधान लिख सकते हैं।
जैसा कि आपने देखा कि यहाँ धनगाई गांव के वार्ड नंबर छः पुराना शिव मंदिर है और यहाँ पे अंबेडकर जयंती समारोह का आयोजन किया गया है। बच्चों में काफ़ी खुशहाली नज़र आ रही है और इन्हें शिक्षा का प्रसार प्रचार किया जा रहा है। अंबेडकर जयंती का समारोह का आयोजित करने का मुख्य उद्देश्य यही है कि शिक्षा को जितना ज़्यादा हो सके बढ़ाने का प्रयास किया जा रहा है।